नमस्कार विद्यादी मित्राण्णों में अर्चना पाटी आपले आच्चाया विडियो मदे स्वागन करदे आज अपलेला इयत्ता पाच्वी विशय मराधी पाठ ग्रमांक दहा बैल पोड़ा ही कविता आचि आपलेला इया कवितेचा स्वाध्य अप्वेत्ता आगे या कवितेचे कवी द्वोंडी रामसे राजबुता है बच्चो आज हमें कक्षा पाच्वी विशय मराधी पाठ ग्रमांक 10 बैल पोड़ा ये कविता है इस कविता का स्वाध्य अध्यम करना है इस कविता की कवी धोणी राम से राजपुथ है आपण प्रशन रमांक एक पहुया प्रशन एक, एका वाक्या उत्तरे लिहा इसका अर्थ होता है एक वाक्य में उत्तर लिखो एक, बैलांचा सनाला काई महनताद बैलोके सनको क्या बोलते है उत्तर बैलांचा सनाला पोडा मनताद बैलोके सनको पोडा भेते है दोन, बैलांणा कसे सजवले आहे इसका अर्थ होता है बैलोको कैसे सजाया है उत्तर अंगावर, मकमली, जुली, घालून, शिंगे, रंगवून कपाड़ा वर रेश में बाशिंग बांदूर बैलाना सरजवले आहे बच्चो इसका अर्थ होता है बैलो के शहल पे मकमल का कपड़ा लाला गया है उनकी जो सिंगे उसको भी कलर किया गया है कपार मतलब माथा, उनके माथे पे रेशिम का पाशिंग बादा गया है, इस सरसे बेलो को सजाया गया है तीन, बैलानची नावे कोंती आहे? इसका अर्थ होता है, बैलो के नाम कोंसे है? उत्तर, धवडया, पवडया, ही बैलानची नावे आहे चात, बैलो पोडया की दी, बैलो को पुरन पोली खिलाई जाती है प्रश्न रमांक को दोद शेवट समाण अस्तारे कविते तिल शब्द लिया बच्चो इसका अर्थ है शेवट मतलब लास्ट अंतिम अंतिम में समान अक्षर आने वाले शब्द हम लोगों को लिखना है जैसे यहां पर उधारन दिया है मकमली जूली बच्चो यहां धान से यह जो शब्द है मकमली इसका शेवट से अक्षर मतलब लास्ट वाला अक्षर कौनसा है ली तो उस तरत से हमें क्या करना है कविते में जो शेवट का अक्षर समान आया है ऐसे शब्दों को हमें लिखना है जैसी यहां तेखो एक कोपारी पूराल पोड़ी अब देखो ल अड़ी, और अड़ी, मंजे जिकाध्य शेवळे अक्षर है, समाला हाभि, दूसरे ठवड या पवड़या, पब्च या धान से देको, बmaster यहां पर य।ड़या आया है और यहां पर भी अड़या आया है, इसका अर्त है कि शेवळ का जो अक्षर है, जो लास्ट वाला शिंगे बाशिंगे अगर हम यहाँ पर भी देखेंगे तो लास्ट वाला अक्षर सेम है गे गे समान चौथे काम धाम आराम इसमें भी लास्ट वाला अक्षर कैसा है समान है यहाँ पर भी म आया है और यहाँ पर भी म आया है अताब पाच सजले धजले देखू यहां बेबी लास्ट में ले आया है और यहां पर भी लास्ट में ले आया है मतलब क्या कि शेवर कैसे है समान है तो इस तरह से हमने यह दूसरा प्रश्ण गल किया है आता पर तिसरा प्रश्ण पहुया प्रश्ण क्रमांगर ती बैल गोठेत रहता तसे खालील प्राणी कोठे रहता ते लिहा बच्चों इसका अर्थ होता है बैल गोठे में रहता है तो तबेले में गोठा मतलब तबेला तो बैल तबेले में रहता है तो उस तरह से यहाँ पर हमें जो ये नीचे प्राने दिये गए है वो कहा रहते है वो हमें लिखना है एक घोड़ा अब घोड़ा कहा रहता है तबेला दूसरे वाग वाग मतलब शेर वो कहा रहता है गुहा तिसरा दिया है माकड, माकड मतलब बंदर, बंदर कहा रहता है जाडबर, जाडब मतलब क्या पेड चोथा है हत्ती, हत्ती कहा रहता है हत्ती खाना पाच्वा दिया है मासा, मासा मतलब मचली, आपको सबको इसका उतर पता है मचली कहा रहती है पानी में तो हमने यहापे लिखा है पानी साववे आ है कासव अपको ये भी बता होगा कासव कहा रहता है पानी में तो मतलब इस प्रश्ण का अर्थ क्या है कि जो प्राणी दिये गए है वो कहा रहते हैं वो लिखना था वो हमने लिखा है अतापन प्रश्ण क्रमांका चार पहुए प्रश्ण चार खाली ले शब्दान पासून अनेक शब्द बनवा बच्चों यहाँ धान दो देखो यहाँ पर हमें क्या दिया गया है कि खाली ले शब्दान पासून मतलब हमें नीचे यहाँ पे यह शब्द दिया है, हमें यहाँ पे उधारन दिया है, यहाँ पे हमें यह शब्द दिया है और हमें एक ही शब्द से अनेक अर्थ पूर्णन शब्द हमें यहाँ पर तयार करना है, देखो यहाँ पे दिया है कपाडी, कपाड का अर्थ होता है यह हमारा माथा तो इससे हमें भहुत सारे शब्द बनाना है जैसे यहांपे दिया है कड़ी, पाली, पाक, पकड़ी देखो कड़ी मतलब फूल की जो कली होती है वो पाड़ी मतलब नंबर जैसे हम खेलते हैं तो बोलते ना आपका नंबर है तो मराठी में बोलेंगे आता तुझी पाड़ी आहे पाक हम लोग शक्कर का पाक बनाते हैं गुड का पाक बनाते हैं आनि पाकड़ी छोटी सी फूल की पंकड़ी उसको बोलते हैं पाकड़ी तो इस तरह से हमें क्या करना है पूरन पोड़ी और गावभर इससे हमें अनेक अर्थपूर्ण शब्द त्यार करना है देखो हम यहाँ पे दिया है पुरन पोड़ी, तो हमने यहाँ पे पुरन पोड़ी से शब्द तयार किये पुरन पोड़ी, रन पोर, अब पुरन, पुरन का अर्थ होता है जो हम पुरन की बोली बनाते है या उसमें जो मसाला भड़ते है उसको बोलते है पुरन, और आपको पताई है रोटी रन मतलब मैदान लडाई का मैदार और पोर मतलब बच्चे तो इस तरह से हमने क्या किया है पुरन पोड़ी इस शब्द से यह अर्थपूर्ण शब्द यहाँ पर तयार किये है दूसरा दिया है आमें गाव भर अता आप लेला गाव भर या शब्द आपका सुझत काई अर्थपूर्ण शब्द तयार कर आएं जैसे हमने यहाँ पर तयार किये हैं गाव ₹Ă ₹ritos भर गाया रख को सेउव wir, पर तेक हमने क्या क्या है इसी मेंसे शब्द लिया है अब गाव का और अधियों सब को पता है फार मतलब कुछ भी चीज रखना भरना अगार मतलब थंडा वर मतलब ऊपर और भर मतलब जैसे मम्मी हमें खाना खिला रिये तो हम बोलेंगे आई मला जेवन भर मतलब आई मुझे खाना खिला तो इसका अर्थ होता है भर भर अब सबको ये प्रश्ण क्रमांक चार समझ में आया होगा अब हम प्रश्ण क्रमांक पाच देखते हैं अब प्रश्ण क्रमांक पाच में सजले धजले अशा शब्दाना जोड़ शब्द मनताथ कभी तेथ आलेले खालेले जोड़ शब्द वाचा जसे चा तसे पाँवन लिहा असे अंखिल का ही जोड़ शब्द लिहा बच्चो इसका अर्थ क्या है सजले धजले ये जोड़ शब्द है देखो अशार्णा जोड़ शब्द मनतात मतलब ये क्या है जोड़ शब्द है तो इसी तरह से कविते में भी जोड़ शब्द आये है तो हमें क्या कर रहा है जसे चा कसे मतलब जैसे दिये है वैसे ही उसको लिखना है लिहा असे आंखी क जोड़ शब्द लिया और ऐसे और भी हमें जोड़ शब्द यहां पर लिखना है अब देखू काम था और पूरण पूरी यह जो शब्द है यह शब्द कभिता में थे तो वेसे हमें क्या करना है और भी जोड़ शब्द लिखना है जैसे आपने यहां पर लिखा है सरजले ध जले धवडया पवडया बचो यादार आपको धवडया पवडया क्या था हाँ बैलोके ना तो मतलब यह कैसे है जोडशब्द है तो वेसे हमें भी और भी जोडशब्द लिखना है शेजारी पाजारी दिवस रात्र घर दार आडवा तिडवा इस तरह से हमने यहां पर पहुम्या प्रशनक्रमान का सहामद गाव भर मिरवने मंजे संपूर्ण गावात्तों फिरणे खालीले शब्दा ना भर हाँ शब्द जोड़ा आनि वाक्या उपयोग करा देखो बच्चो गाव भर मिरवने इसका अर्थ दिया है संपूर्ण गाव में फिरणे मतलब पू करना है नीचे कुछ शब्द दिये गए हैं उनको हम रही शब्द जोड़णा है लगाना है और सात में हमें वाक्या में उसका उपयोग भी करना है समझ में आया सबको देखो एक बाब फिर से सुनो क्या करना है नीचे हमें जो शब्द दिये है उनको हमें भर ये शब्द जोड़के वो शब्दों को लिखना है और उसका हमें वाक्य में उपयोग करना है देखो हमें यहाँ पे उदारन दिया है पोतव अब देखो यहाँ पे पोतव से वाक्य मनाया गया है बाबा नी पोतव भर धान्य अनलव आता पोतव पोतव मतलब क्या जो गोनी होता है ना वो गोनी गोनी को मराथि में पोतव बोलते है तो बाबा ने पोतव भर धान्य मतलब अनाज लाए तो इस तरह से पोता ये शब्दों को भर भी लगाना गया और वाक्य भी पैयार किया गया है तो इस तरह से हमें यहां में क्या करना है तोण, पिश्वी, हाथ, घर इस शब्दों को भर ये शब्द जोड़ के लिखना है और उसका वाक्य में उप्योग भी करना है देखो, तोण भर, पिश्वी भर, हाथ भर, घर भर इस सरसे शब्दा तयार होते हैं, वो हम आगे देखते हैं देखो, हमने यहाँ पे शब्दा तयार किये हैं तोण भर, पिश्वी भर, हाथ भर, आणि घर भर आता अपन काई करूया या शब्दान का सुप वाक्य तयार करूया अब हम क्या करेंगे बच्चो इस शब्द से हम वाक्य तयार करेंगे जैसे हमने यहाँ पर वाक्य तयार किया है रंग पंचमी चाद्यूशी तोंड भर रंग लावता देखो हमने वाक्य तयार किया है और उस वाक्य में हमने तोड़ बर इस शब्द का उप्योग किया है बच्चो इसका अर्थ होता है रंग का पंचमी के दिन सबरों क्या करते हैं तोड़ बर मतलब पूरे मुवर में रंग लगाते हैं अब हम दूसरा देखते हैं दूसरा है पिश्वी भर पिश्वी का अर्थ होता है थैली अब उससे हमें वाक्य तयार करना है हमने यहां पे वाक्य तयार किया है आजी ने मला पिश्वी भर शेंगा दिल्या बच्चो इसका अर्थ होता है आजी अब आजी मतलब नाने को भी आजी कहते हैं मराठी में और दादी को भी मराठी में आजी कहते हैं तो आजी ने मला मतलब मुझे पिश्वी भर शेंगा मतलब मुंपली तो आजी ने मुझे क्या-क्या थेली भर के मुंपली दी तो इस तरह से हमने क्या किया है पिश्वी भर इस शब्द से ये वाक्य तया आता पर हात भर या शब्दा का सुप वात्य बनगी आपको इसका अर्थ समझ में आया होगा किसका अर्थ क्या ये ताय मतलब बड़ी बहेंद ने क्या किया है दिवाली में पूरा हात भर के मेंदी लगाया है आया समझ में बच्चो आता चोथे आपन बगुया घर भर मतला पूरा घर भर में आता आपने इते वांके तेयार केले ले आहे माझा भावाने घर भर खेल्डियांचा पसारा खेला बच्चो, इसका अर्थ होता है भावाने मत्ल भाई ने, मेरे भाई ने पूरे घरवर में खिलोने का पसारा किया, मत्ल पुरा खिलोना फैला दिया है तो हमने यहाँ पर क्या किया है, इस तरह से इस शब्दों को भर भी लगाया है और उसकी वाक्यी भी त्यार किये है आता पर प्रेशन ग्रमांग को साथ पहुया प्रेशन ग्रमांग को साथ आहे तुमचा अवर्द्य प्राणय चीमाहिती पाच वाक्या लिहा बच्चो इसका अर्थ होता है आपका जो अवर्था प्राणी है जो आपका मन पसंद प्राणी है उसके बारे में हमें यहाँ पे पाच बाक्य लिखना है अब यांकों कोई भी दूसरा अवर्दा प्राणी हो सकता है लेकि मैंने यहाँ पर लिखा है माजा अवर्दा प्राणी कुत्रा मतलब मेरा मान पसंद प्राणी कुत्रा तो उसके बारे में हमें यहाँ पर लिखना है धान से देखा बच्चो में पररेमू अणे प्राण्यायन्मदे कुत्रा हां माचा अवर्द ता प्राणी आहे कुत्रा प्रामणी कसतो, कुत्रा हाई पाल्यू प्राडी आहे, आमच्या घरी एक कुत्रा आहे, त्याचे नाओ फाइटर आहे, तो आमच्या आध्या पारतो, तो आमच्या घराचे रक्षन करतो, त्याचे डोले पानिदार आहे, आई त्याला खायला दूद चपाती देते अनोल खीमाडूस घरी आला की फाइटर तैचावर भूगतो मी तैचे खुब लाड करते फाइटर मला अतेंत प्रीय आहे बच्छों को समझ में आया मैंने हाँ पे मराठी में बताया है ठीके चलो मैं अब आप लोगों को इसको हिंदी में समझाती हूँ अने प्राणय मते कुत्रा मतलब बहुत सारे प्राणियों में कुत्रा ये मेरा मन पसंद प्राणी है कुत्रा ये प्रामानिक होता है वफादार होता है कुत्रा ये पाल्यू प्राणी है मतलब ये पालतु जानवर है आमचा घरी हमारे घर में भी एक कुत्रा है, कुत्रा आहे, टाचे नाव काया है, fighter, तो आमचा आधनया पाय, मतलब हमने उसको आजएदी है, जो हमने उसको ओर्डर किया है, वह उसको मानता है, वो हमारे घर के लिक्राशा करता है, अब उसके डोडे, डोडे मतलब नयान दूद और चपाती मतलब रोटी देती है अनोलखी मानूस अनोलखी मतलब क्या जिसको हम जानते नहीं है पैचानते नहीं है ऐसे वेक्ति हुआ हम अनोलखी वेक्ति कहते है अगर हमारे घर पे अगर ऐसे कोई अनोलखी मानूस मतलब वेक्ति अगर कोई अनोर्खी वेक्ति आता है तो फाइटर क्या करता है उसके ओपर बोगता है मैं तैचे खूब लाड़ करती हूँ फाइटर हाँ मला अतेंत प्रिय आहे फाइटर ये मुझे एकड़ प्रिय है तो इस तरह से हमने यहाँ पे क्या किया है कुत्रा इस प्राणे के बारे में लिखा है अता पन पूर्चा प्रश्न पाहू पूर्चो इसका अर्थ होता है नीचे हमें चौक यहाँ पे हमें चौक दे गई है उसमें बहुत सारे हमें अक्षर दिखाए दे रहे है तो इन अक्षरों से फूलो के नाम तयार होते है तो हमें क्या करना है यहाँ पे जो अक्षर दिये गए है उससे हमें फूलो के नाम तयार करना है देखो यहां यहां पर हमें एक अक्षर तयार करके दिया है पारी जातक मतलब इन अक्षरों से एक फूल तयार करके दिया है पारी जातक तो वैसे हमें क्या करना है यहाँ पे फूल के नाम तयार करना है देखो यहाँ पे हमने एक फूल का नाम तयार किया है जूई तो हमने यहाँ पे लिखा है जूई अब उसके बाद हमने यहाँ पे तयार किया है गूल छड़ी मतलब गूल छड़ी तो हमने यहाँ पर लिखा है गूल छड़ी उसके बाद आगे हमने यहाँ पर एक शब्द तयार किया फूल का नाम तयार किया है चाफा तो हमने यहाँ पर भी लिखा है चाफा अब उसके बाद हमने यहाँ पर तयार किया है जेंडू तो हमने यहाँ पर के नाम तयार कर रहे हैं अब उसके बाद हम लोग तयार करते हैं सदा फूली यह भी फूल का नाम है सदा फूली तो हमने यहां पर तयार किया है सदा फूली अब उसके आगे हम चलते हैं देखो उसके आगे हमने तयार किया है गुलाब देखो हमने यहां पर लिखा है गुला अब उसके आगे हम देखेंगे तो यहाँ पे हमें दिखा दे रहा है कमड तो हमने यहाँ पे लिखा कमड सबको समझ में आ रहा है ना अब उसके आगे शेवन्ती ये भी फूल का नाम है तो हमने यहाँ पे लिखा है शेवन्ती सबको आया समझ में अब उसके आगे देखो बच्चो मोगरा मतलब मोगरा तो हमने यहाँ पे लिखा है मोगरा तो इस तरह से हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे फूलों के शब्द तयार कर रहे हैं आगे देखो बच्चो यहाँ जास्वंद यह भी फूल का नाम है तो हमने यहाँ पे जास्वंद यह फूल का नाम लिखा है अब आगे देखो बच्चो आ रहा है सब को समझ में अब यहाँ पे देखो एक और हमें मिला है अबोली तो हमने यहाँ पे लिखा है अबोली तो इ जाई, मतलब ये भी एक फूल है, तो हमने यहाँ पे लिखा है जाई, तो इस तरह से हमने यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे जो हमें चोकर दी है, उच चोकर में से हमने यहाँ पे फूलों के नाम तयार किये है आता पन बैल पोला या पाठ्थाचा स्वाध्धाय पाईला आता तुम्हाला काय कराईचे आहे फल्यावर जो स्वाध्धाय दिलेला आहे तो सर्बन स्वाध्धाय आपले वही दिहाईचा आहे आने जादूशी आपला गुरूप ओपन होतो मंजे शुकरवार आनी शाणिवार त्यादूशी तुम्हे जो स्वाध्धाय तुम्हे भई मदली लेला आहे तो तुम्हाला अपला धूप मदल डाकाईचा आहे बच्चो इस सरह से हमने क्या किया है बैल पोला इस कविता का स्वाध्धाय किया है अब आपको क्या करना है फलक पे जो स्वाद्या लिखा गया है उस स्वाद्या को आपकी बुप में लिखना है और जिस दिन हमारा ग्रूप ओपन होता है मतलब शुकरवाद और श्रनिवाद को उस दिर आपने जो स्वाद्या आपकी बुप में लिखा है उसको ग्रूप में पेजना है, धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं हम आगले